हाय गाइस, इस वीडियो के अंदर हम ये हमारा सवाल है जिसमें हम कोड करेंगे स्टैक। हम एक स्टैक बनाएंगे। अभी तक हम स्टैक इस्तेमाल कर रहे हैं बनी बनाई, आज हम अपनी स्टैक लिखेंगे। तो ये सवाल है नॉर्मल स्टैक, जिसको एक बार पढ़िए, आप ध्यान से पढ़िएगा। हमें मिला क्या क्या है, या मैं आपको सीधा कोड में ही दिखाता हूँ। तो मेन को हमें हाथ नहीं लगाना है क्योंकि मेन के अंदर इनपुट आउटपुट हैंडल कर रखा है। हमें ये सारे फंक्शंस लिखने हैं। हमें साइज़ फंक्शन लिखना है, हमें डिस्प्ले फंक्शन लिखना है, पुश फंक्शन लिखना है, पॉप और टॉप। तो हमें मालूम है पुश पॉप टॉप कैसे बिहेव करते हैं। पुश स्टैक के टॉप पे चीज़ें डाल देता है, पॉप वहीं से निकालता है, टॉप वहीं से दिखाता है, डिस्प्ले ऊपर से नीचे डिस्प्ले कर देता है, और साइज़ हमें साइज़ बताता है कितने उसके अंदर एलिमेंट्स हैं। तो हमें क्या क्या कहा गया है। Push, it should accept new data if space is available in underlying array और प्रिंट स्टैक ओवरफ्लो, ठीक है। Pop, it should remove the last data और print underflow if there is no data and return minus one. Top को क्या करना है, तो हमें ये कहा गया है पुश क्या करेगा, तो इस स्टैक के नीचे ही नीचे एक एरे पड़ा है जो यूज़ किया जाएगा स्टैक बनाने के लिए। अगर ये स्टैक, ये एरे पूरा भर गया है और जगह नहीं है तो स्टैक ओवरफ्लो प्रिंट कर दें। और पॉप में क्या करना है, अगर एरे में कुछ भी डाला हुआ नहीं है आपने, आपका खाली है सारे का सारा स्टैक, तो आपको पॉप के अंदर रिटर्न करना है माइनस वन और प्रिंट करना है स्टैक अंडरफ्लो। सेम काम करना है टॉप में, अगर उसके अंदर कंटेंट नहीं है, कंटेंट है तो सबसे ऊपर वाला कंटेंट पॉप में रिमूव करके रिटर्न करेंगे और टॉप में सीधा रिटर्न करेंगे। साइज में आपको बताना है कि कितना भरा हुआ है स्टैक, और डिस्प्ले में उसको ऊपर से नीचे की तरफ प्रिंट कर देना है। आपको उसे प्रिंट करना है स्पेस सेपरेटेड, और एंड में एक लाइन ब्रेक डाल देना है, एंटर मार देना है, ठीक है। तो मिलते हैं इसके सोल्यूशन वीडियो में। Thank you very much, bye bye.